आज हम बात करने वाले हैं डेली डियर डेवल्स के 2014 के फुल स्क्वैट के बारे में इंडियन प्रेमियर लीग 2014 में डेली डियर डेवल्स के टीम ने खेले हुए 14 मैचेस में सिर्फ 2 मैचेस जीते थे और पॉइंस डेवल्स पर आखरी पोजिशन पर थे डेली डियर डेवल्स के पास बैचमेंस थे कैप्टेन केविन पीटरसन इंगलेन के इस राइट हैंडेट टॉप ओडर बैचमेंने 11 मैचेस में 294 रन्स बनाए थे मुरली बिजय ये एक राइट हैंडेट ओपिनिंग बैचमेंन हैं और इन्होंने 11 मैचेस में 207 रन्स बनाए थे मनोज तिवारी ये एक राइट हैंडेट मिडिल ओडर बैचमेंन हैं और इन्होंने 8 मैचेस में 152 रन्स बनाए थे केदार जादब ये एक right-handed lower middle order batsman है और इन्होंने 10 matches में 149 runs बनाए थे मयंग अगरवाल ये एक right-handed top order batsman है और खेले हुए 8 matches में इन्होंने 115 runs बनाए थे न्यूजलेंड के रॉस टेलर ये एक right-handed middle order batsman है और इनको बस 4 matches में ही खेलने का मौका मिला था जारखन के सौरब तिवारी ये एक left-handed middle order batsman है और उनको उस सीजन खेलने का मौका नहीं मिला था डेली के squad में रहने वाले wicket keepers थे दिनेश कार्थिक ये एक right-handed batsman है और middle order में बैटिंग करते हुए डेली के लिए second highest 325 runs बनाए थे साउथ अफरीका के कुिंटन डिकॉक ये एक left-handed opener है और 7 matches में 153 runs बनाए थे डेली डियर डेवल्स के squad में all-rounders थे साउथ अफरीका के जिनपॉल डुमिनी ये एक left-handed middle order batsman है और 410 runs बनाकर टीम के highest run getter थे निउजिलेंड के James Nisham ये एक left-handed batsman और right-term medium fast bowler है इनको 4 match में ही मौका मिला था बेंगॉल के लक्ष्मी रतन शुकला ये एक right-handed batsman और right-term medium bowler है इनको 5 match में ही मौका मिला था डेली के ही मिलिन कुमार ये एक right-handed batsman और right-term off break bowler है इनको खेलने का मौका नहीं मिला था वो टीम के joint highest wicket taker थे। शावाज नदीम ये एक slow leftarm ओर्फडाक्स बोलर है और 8 wickets लेकर वो टीम के second highest wicket taker थे। leg spinner राहुल शर्मा ये एक leg break goals Abramioni baller है और उनको उस सीजन बस दो steps में खेलने का मौका मिला था। जयन्त यादप जो की एक राइटर्म और ब्रेक बोलर है उनको उस सीजन खेलने का मौका नहीं मिला था। आखिरकार देली के पास तेज गेनवास थे। जयदेप उनटकट ये एक लेटर्म मीडियम बोलर है और नाइन विकेट लेकर वो टीम के जॉइन हाइस्ट विकेट टेकर थे। महमत शमी जो की एक राइटर्म फास बोलर है और खेले हुए 12 मैचेस में 7 विकेट चटके थे। साउथ अफरीका के वेइन पारने लिए एक लेटर्म मीडियम फास बोलर है और 8 मैचेस में 6 विकेट लिये थे। आस्ट्रेलिया के नेथन कूल्टर नाइल ये एक राइटर्म फास बोलर है और इनको बस दो ही मैच में खेलने का मौका मिला था। जारखन के राहुल शुकला ये एक राइटर्म मीडियम बोलर है और उनको भी बस तीन मैच में खेलने का मौका मिला था। सिद्दार्थ कॉल जो की एक राइटर्म मीडियम बोलर है और खेले हुए 5 मैचेस में 2 विकेट लिये थे। करनाटका के एचेस शरत ये एक राइटर्म मीडियम बोलर है और उनको खेलने का मौका नहीं मिला था। इस स्क्वेट के साथ डेली डियाडेवल्स बहुत ही खराब खेले थे और बॉटम अब दा पॉइंस टेवल फिनिश किया था। विडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए आपके हिसाब से बेस्ट प्लेइंग 11 कौन सा है वो कॉमेंस कीजिए और हो सके तो इस विडियो को शेर कीजिए और आखिरकार प्लीज हमारे चैनल क्रिकेट लवर को सब्सक्राइब कीजिए